हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ एक ऐसे टॉपिक पे जो बहुत ज़्यादा अभी चर्चा में है, जैसे कि 75 परसेंट Attendance के लेके। अभी कुछ दिन पहले नोटिफिकेशन आया था college का, खास करके पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी है, चाहे बहुत सारे ऐसे college होंगे जो कुछ दिन पहले मैंने वीडियो भी बनाया था कि हाँ पचहत्तर परसेंट आप Attendance चाहिए तभी आपकी फॉर्म फिलअप होगी। तो वही चीज़ अभी यूनिवर्सिटी ने क्या किया ना कि सिर्फ जो आप ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करते थे वो कर दिया कि ऑफलाइन करो। भाई आप फॉर्म निकालो वेबसाइट से और फिर उसको भरो अपने से, फ़ोटो लगाओ, अपने से पेन से भरो और फिर उसको ले जाके ऑफलाइन आप college में जमा करो। college वेरीफाई करेगी कि पचहत्तर परसेंट Attendance आपकी है तो आपका आगे फॉर्म फिलअप होगा। तो ये चीज़ें अभी नोटिफिकेशन आ चुकी है। अब इसमें क्या है ना कि बहुत सारे बच्चे टेंशन में है। टेंशन कर सकते हैं कि उनको पता है कि मैं पचहत्तर परसेंट Attendance मेरा है ही नहीं, मैं college गया ही नहीं हूँ, मैं कम college गया हूँ, तो उन बच्चों को क्या होगा। तो आज की इस वीडियो में बेसिकली उसी पे बात करने वाला हूँ कि क्या सिचुएशन आपके साथ क्रिएट हो सकती है अगर आप college नहीं गए हैं और किस तरह आप इससे बाहर निकल सकते हैं। चलिए इस वीडियो को मैं स्टार्ट करता हूँ। देखो, college दो तरह के होंगे। एक college होंगे जो प्रतिदिन आ, आ, क्लास चला होगा और दूसरा college होगा जो धीरे धीरे मतलब college भी ओपन धीरे धीरे हुए होंगे। तो college वाले को पता होंगे कि मैंने किस कितना दिन क्लास लिया है, और एक college होगा जो प्रतिदिन लिया होगा उसको भी पता है कि मैंने हर दिन क्लास लिया है। और एक होता है एक्टिव college, एक होता है डीएक्टिव। मतलब एक मैं अपने सेंस में बोल रहा हूँ, एक्टिव मतलब क्या है कि प्रतिदिन आपको नोटिफिकेशन जाती है कि आज college ओपन है, एक व्हाट्सअप ग्रुप बना के रखा होगा, टीचर आपको कॉल भी कर लेता होगा सामने से कि आप college क्यों नहीं आए हो, ये चीज़ देखता होगा। फिर भी अगर आप college नहीं जा, जा रहे हो तो वहाँ वाले बच्चों को दिक्कत होने वाला है, क्योंकि टीचर आपको पूरा तरह से फोर्स करके रखा होगा पूरा साल कि ये बच्चा college नहीं आ रहा है, मैंने इसके पास तीन चार बार कॉल किया है फिर भी ये college नहीं आ रहा है। तो उसमें उस ऐसे बच्चों को दिक्कत होने वाला है, तकलीफ होने वाला है, क्योंकि टीचर के नज़र में आप हो और वो यहाँ पे आपको दिक्कत देने वाला है। लेकिन ऐसे college होंगे जिसमें college मतलब कम चला होगा, ठीक है, क्लास ही कम चला होगा, तो वहाँ पे क्या है कि बहुत ऐसे बच्चे भी निकल जाएंगे जो कम क्लास गए होंगे, और एक बच्चे होंगे जो डेली क्लास गए होंगे, चाहे मतलब कुछ कम ही गए होंगे। जैसे सपोज करो कि महीना में दस दिन क्लास चला है, उसमें से पाँच दिन जाने वाले भी बच्चे होंगे, सात दिन जाने वाले बच्चे होंगे, और दस में दस दिन जाने वाले होंगे, ठीक है। तो जो लोग पाँच दिन चार दिन भी गए हैं ना, तो उनके नज़र में, टीचर के नज़र में आपका चेहरा है, ठीक है, तो वो काफ़ी एक पॉसिबिलिटी है कि वो चीज़ें आपको निकल निकल जाएगी और पचहत्तर परसेंट Attendance में दिक्कत नहीं आएगा। लेकिन ऐसे भी बच्चे होंगे जो एक दिन दो दिन गए होंगे तो उनको थोड़ा सा तकलीफ होने वाला है, और ऐसे बच्चे कैसे निकलेंगे? आप लोग जाना college में, फॉर्म फिलअप करना, और अगर सर अगर थोड़ा सा अगर कुछ दिक्कत करते हैं ना तो वहाँ पे थोड़ा सा रिक्वेस्ट कर लेना कि सर अगले बार अगले बार से नहीं होगा, पूरा एक साल मेरा बर्बाद हो जाएगा, तो प्लीज़ एक बार इस बार कर लीजिए, अगले साल से मैं प्रतिदिन आऊँगा। तो रिक्वेस्ट करके ही आप आगे बढ़ सकते हो, ठीक है ना। कहीं पे रिक्वेस्ट करके आप निकाल सकते हो, तो वहाँ पे रिक्वेस्ट ही आपको करना होगा, क्योंकि ये चीज़ें आप उस टीचर के हाथ में जो आपके college में बैठा हुआ है, ठीक है, तो उसको रिक्वेस्ट करके निकल सकते हो। तो जो लोग ऐसे बहस किए होंगे टीचर से, थोड़ा सा इमेज अच्छा नहीं होगा, तो उन लोगों को तकलीफ होने वाली है कि इमेज भी अच्छा नहीं है, college भी नहीं गए हैं, तो अब तकलीफ होने वाला है। और ये चीज़ें यूनिवर्सिटी इसलिए की है ना क्योंकि अभी जो करेंट समय है ना बिहार के अंदर, क्या है कि college के अंदर बच्चे कम आते हैं, जैसे कि टीचर तो प्रतिदिन आ रहे हैं लेकिन बच्चे कम आते हैं। प्रोफेसर आए हुए हैं पढ़ाने के लिए, लेकिन बच्चे देख रहे हो क्लास के अंदर दस पाँच बच्चे हैं, इस सौ बच्चे के एडमिशन हुआ है, दस बच्चे पढ़ने आए हैं। तो इसी के लिए सही स्टेप लिया गया था। आज से कुछ दिन पहले ही आपको नोटिफिकेशन बार बार दिया गया था कि पचहत्तर परसेंट Attendance चाहिए तभी Exam फॉर्म फिलअप किया जाएगा। फिर भी अगर आप नहीं गए हो तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट आपके साथ होने वाली है। और मैं इसको दिलवा रहे हैं, मैं आपको ये नहीं कि ये सब चीज़ें बोल के आपको, मैं एक हती, हाँ, एक रियलिटी आपके सामने रख रहा हूँ कि ये चीज़ें है और अभी आपके साथ घटित होने वाली है। तो थोड़ा सा आप आ, ऐसा रखो ना कि अगर आप गलती कर चुके हो ना तो college में जाना, रिक्वेस्ट करना, वहाँ पे रिक्वेस्ट करके उस चीज़ को आप निकाल सकते हो। और कोई मेरे को ऑप्शन तो नज़र आता नहीं है, क्योंकि उनके हाथ में है जो टीचर वहाँ पे बैठे हुए हैं आपके college में, तो वही लोग आपकी कुछ हेल्प कर सकते हैं, बाकी कोई और मेरे को नहीं लगता कि हेल्प कर पाएगा इसमें, ठीक है। अगर college ही नहीं चला है, कम college चला है, तो college वालों को पता है कि मैं college कम ओपन हुआ है, तो जिसके रिगार्डिंग आपको वहाँ पे दिक्कत नहीं होगी, पचहत्तर परसेंट Attendance वाले वहाँ पे अपने से फिलअप कर देंगे। तो यही सब चीज़ें बात करनी थी। इस साल कम से कम बहुत सारे बच्चे बच जाएंगे, लेकिन अगले साल से आप लोग कोशिश करना प्रतिदिन college जाओ, क्योंकि उसी के रिगार्डिंग ये चीज़ें नियम लगाई गई थी। तो इस साल तक तो हमको लगता है कि बहुत सारे बच्चे बचेंगे, एक दो परसेंट बच्चे ऐसे होंगे, दस परसेंट बच्चे ऐसे होंगे जिनको तकलीफ होने वाली है कि college भी ओपन था और टीचर लगातार उनको सामने से कॉल करता होगा, लेकिन फिर भी वो नहीं गए हैं ना, तो वैसे बच्चों को दिक्कत होने वाली है, क्योंकि टीचर उनको कहीं ना कहीं नज़र में रखा होगा कि ये बच्चा है, इसको मेरे को देना ही नहीं है नंबर, पचहत्तर परसेंट Attendance के लिए मेरे को अलाउ करना ही नहीं है कि हाँ ये फॉर्म फिलअप करे, तो दिक्कत होने वाली है। और भी मेरे को कुछ ऐसे नोटिफिकेशन मिलेंगे तो मैं इस वीडियो के नेक्स्ट वीडियो भी बना दूंगा, ठीक है। और आप लोग भी अपना ओपिनियन जरूर कमेंट बॉक्स में लिखना कि कैसे तकलीफ से आप गुजर रहे हो, क्या आपके साथ सिचुएशन है, कि थोड़ा सा मैं अगर बहुत सारे रिप्लाई मैं आपको दे दूंगा कैसे कमेंट बॉक्स में, तो कमेंट जरूर करना, वहाँ पे मैं रिप्लाई देते रहूँगा। और एक चीज़ मैं कहूँगा ना कि Exam का प्रिपरेशन करो और पैनिक मत हो। अगर college कम भी गए हो तो एक बार जाओ college में बात करो, college में बात करके वो चीज़ें हो सकती है, आप मेरी बात समझो और रिक्वेस्ट करके वो चीज़ें आप ख़त्म कर सकते हो। college वाले से बात करो जाके। और इस साल तक तो बहुत सारे हर बच्चे निकल जाएंगे, कुछ बच्चे ऐसे होंगे एक दो परसेंट जिनको प्रॉब्लम आने वाली है, तो पैनिक नहीं होना है और इस चीज़ सिचुएशन को थोड़ा सा हैंडल करना है, क्योंकि किसी भी सिचुएशन को हैंडल करने से वो ख़त्म होता है। अगर पहले ही घबरा जाओगे तो सिचुएशन को आप हैंडल नहीं कर पाओगे। तो जाओ हैंडल करो सिचुएशन को, कुछ बड़ी बात नहीं है। और यूनिवर्सिटी कहीं ना कहीं हम लोग की तरफ देख रही है तभी इस नियम को लाई है, तो इस पर थोड़ा सा हम लोग को करना चाहिए, college जाना चाहिए कि आगे जाके दिक्कत ना हो। मिलूंगा ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।